नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING. तारीख है 26 अक्टूबर 2023। यहाँ पर 27 अक्टूबर 2023 के लिए यानी कि फ्राइडे वीकेंड के लिए दोस्तों bank nifty और nifty दोनों का आंसर्स लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। तो वीडियो और आंसर्स अगर पसंद आए जरूर फीडबैक करें। टेलीग्राम चैनल और RK TRADING मोबाइल ऐप को ज्वाइन कर सकते हैं लाइव मार्केट में कॉल्स के लिए। आज भी बेहतरीन कॉल्स आपको मिले थे, आप जाके चेक कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट में कोई चार्जेस नहीं लिए जाते, लेकिन अगर आप ट्रेड करते हैं उन सारे कॉल्स पे तो आप अपनी एनालिसिस जरूर कर लें, क्योंकि आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। तो चलिए शुरुआत करता हूँ। सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ bank nifty के साथ में। और bank nifty जो इंपॉर्टेंट लेवल कल मैंने बात कहा था उस लेवल को इसने क्लेम कर लिया। और मैंने लेवल कहा था कि भाई अगर ये किसी भी कारणवश अगर ये आता है नीचे की साइड में, यानी कि बयालीस हजार अपने अपने लो को ब्रेक करता है, यानी कि बयालीस हजार सात सौ को ब्रेक करता है, बयालीस हजार आठ सौ को नीचे के ट्रेड करता है, तो ये फिर आपको सीधा सीधी बयालीस हजार की तरफ आएगा। और खासकर जब ये बयालीस पाँच सौ को ब्रेक करने के बाद और भी ज़्यादा खराब हो जाएगा और ये बयालीस हजार तक आएगा। तो आज का लो देखते हैं तो लगभग बयालीस हजार को क्लेम कर लिया है। आप जाके कल वाला वीडियो देखेंगे तो बिल्कुल आपको ये बातें नजर आएगा। बयालीस हजार एक सौ का इसने लो लगाया। अब देखिए इसके पास जो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस हो गया है नजदीक में वो है बयालीस हजार पाँच सौ। अब तो इसके ऊपर ही जाने में इसका दिमाग खराब हो जाएगा, हालांकि उससे ज्यादा दूर नहीं है, ढाई सौ पॉइंट है, लेकिन दिमाग खराब हो जाएगा। और दूसरा बयालीस आठ सौ। तो अब जो है इसमें रिवर्सल कब आ सकता है? रिवर्सल जो पॉइंट है वो रिवर्सल पॉइंट आपको तैतालीस हजार का पकड़ लीजिए। तैतालीस हजार के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए तभी रिवर्सल पॉइंट बनेंगे, नहीं तो नहीं बनेगा। फोर्टी थ्री थाउजेंड और वहां से हम लोग हजार पॉइंट नीचे ट्रेड कर रहे हैं लगभग, है ना। तो ये वो जोन है जिसके ऊपर जाने पर रिवर्सल बन सकता है। नीचे रास्ता ओपन है। बयालीस हजार एक सौ के नीचे अगर गिरा, अगर ये बयालीस हजार एक सौ के नीचे गिरा और बयालीस हजार, ये दो इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर इसके नीचे गिरा तो भाई साहब ये फिर इकतालीस हजार पाँच सौ तक भी आने का कोशिश कर सकता है। उसके बाद मतलब रास्ता खुल जाता है, बहुत ही बड़ा गैप खुल जाता है इसके लिए, है ना। तो मैंने कल के वीडियो में आपको कहा था कि मुझे दो तीन सौ चार सौ इस जगह का ये लाइन मैंने लगा रखे थे, यहाँ तक का गैप दिख रहा है, तो उस गैप को इसने हालांकि फिल कर लिया है। अब हम देखते हैं कि आज का पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर तो इसने एक बेरिश फ्लैग पैटर्न बनाया है। देखिएगा ध्यान से, इसने एक बेरिश फ्लैग पैटर्न बनाया है ना, ये है पोल हो गया और ये एक फ्लैग हो गया, बियरिश फ्लैग है ना, बियरिश फ्लैग bank Nifty ने बना लिया है। हमें इसी बियरिश फ्लैग को यूज करना है, हमें इसी बियरिश फ्लैग को यूज करना है और खरीदने की कोशिश अगर आप करते हैं तो बयालीस हजार चार सौ के ऊपर, इसके ऊपर जाने के बाद ही आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को बनेगा बयालीस हजार चार सौ के ऊपर। ये फ्लैग पैटर्न का ऊपर का ब्रेकआउट होगा तो बयालीस चार सौ के ऊपर बाइंग करेंगे और इस कंडीशन में आपके जो टारगेट बनेंगे वो बयालीस पाँच सौ, पहला रेजिस्टेंस एरिया चूंकि बयालीस पाँच सौ है, पहला टारगेट ये होगा बयालीस पाँच सौ वाला। इसके ऊपर टिकता है तो बयालीस छह सौ से लेके बयालीस हजार सात सौ और उसके ऊपर की बात मैं नहीं करूंगा, नहीं करूंगा बिल्कुल, क्योंकि बहुत बड़ा हर्डल है। मैं बयालीस सात सौ तक को ही मान के चलूंगा। आप कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं इस कंडीशन में बयालीस हजार चार सौ का स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। याद रखिए ये दो सौ अट्ठासी, दो सौ पचास के आसपास में हम क्लोज कर रहे हैं bank Nifty, और मैं कह रहा हूं कि चार सौ के ऊपर लेने। हो सकता है आपके दिमाग में आ जाए कि इतना ऊपर कौन लेगा, डेढ़ सौ पॉइंट, सवा सौ पॉइंट ऊपर। तो अगर रिस्की ट्रेडर हैं तो आप बयालीस हजार तीन सौ पचास के ऊपर भी खरीद लीजिए, कोई डांटेगा नहीं, लेकिन यहाँ पे रिस्क थोड़ा ज्यादा बन जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। और इस कंडीशन में भी सारे टारगेट यही होंगे जो आपके सामने में नजर आ रहा है। और लेकिन अगर उल्टा हो गया, सेल साइड चला गया, तब सेल हम इस ट्रेंड लाइन को टूटने पर करेंगे। जब तक ये ट्रेंड लाइन टूटेगा नहीं हम सेल नहीं करेंगे। तो सेल के लिए जो लेवल है वो बयालीस हजार दो सौ का एरिया है, इसके नीचे आने पर आपको सेल करना है और टारगेट bank Nifty में बयालीस हजार एक सौ और दूसरा टारगेट बयालीस हजार के आसपास का बन सकता है। देखिए बयालीस हजार एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट एरिया है, हो सकता है यहाँ पर ये रुक जाए, मैं फिर से बता दूं, यहाँ पे रुक जाए, सपोर्ट ले ले, तो एक बार आप यहाँ से एग्जिट हो जाइएगा। अगर ये बयालीस हजार के नीचे दोबारा से ब्रेक करता है तब आपके नए टारगेट खुल-, खुलेंगे इकतालीस हजार नौ सौ, इकतालीस हजार आठ सौ और हो सकता है ये इकतालीस हजार सात सौ तक भी क्लेम करता हुआ नजर आ जाए। फिर आप पुट ऑप्शन भी लेके चलते हैं ऊपर, आप बयालीस हजार दो सौ के नीचे जब ब्रेक करेगा तो आप बयालीस दो सौ का ही पुट ऑप्शन आप लेके चल सकते हैं। इंडेक्स जब नीचे चलेगा तो ये पुट ऑप्शन आपको ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। ये लेवल आ रहे हैं bank Nifty के। अगर bank Nifty गैप अप और गैप डाउन खुल गया, यानी कि डायरेक्टली ऊपर ही खुल जाता है पाँच छह सौ सात सौ पॉइंट तक, ऐसा हालांकि सुनने में अच्छा लग रहा है, लेकिन अगर खुल गया तब कुछ भी हो सकता है। तो मान के चलता हूँ ये बयालीस आठ सौ पर या सात सौ पर ओपन हो जाता है, यानी कि जो गैप है, ये जो गैप एरिया दिख रहा है, इस गैप के आसपास में खुल जाता है। मान के चलते हैं ये इस गैप के पास में खुल जाता है। अगर इस गैप के पास में ही खुला तब हम यहाँ पर सेल ऑन राइज, यानी कि उछाल पर बिकवाली करेंगे, सेल करेंगे, सेल करेंगे गैप अप में, और जो टारगेट बनेगा इस कंडीशन में बयालीस हजार छह सौ से लेके बयालीस हजार पाँच सौ पहला छोटा टारगेट, बड़ा टारगेट बयालीस चार सौ से लेके बयालीस हजार तीन सौ तक, जो कि आज का लगभग क्लोजिंग प्राइस है, वहां तक आ सकता है। बड़ा टारगेट इससे भी ज्यादा लेना होगा तो बयालीस हजार दो सौ से वापस अपने लोअर लेवल जो बयालीस हजार एक सौ का आज का है वहां तक ये क्लेम कर सकता है। हालांकि इसका चांस नहीं बनेगा अगर ये गैप अप खुला तो। ऊपर से आप पुट ऑप्शन लेके चल सकते हैं और पुट ऑप्शन आप बयालीस हजार सात सौ का भी ले सकते हैं और बयालीस हजार छह सौ का भी लेके चल सकते हैं। इंडेक्स नीचे आने पर ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा, ये आप ध्यान में रखिए। क्लियर हो गया। और गैप अप नहीं होके अगर इनकेस ये गैप डाउन हो गया, मान लेते हैं ये नीचे खुलता है और नीचे डायरेक्टली ये उसी तरह से ये इकतालीस पाँच सौ पे खुल जाए, ये बहुत अच्छा एरिया होगा जहां पर आप बाय करें अगर डायरेक्ट गैप डाउन यहाँ खुलता है तो। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर हो गया तब तो बाय कर ही लेंगे। और इकतालीस सात सौ के पास में भी ओपन होता है तो आप बाय कर सकते हैं, यानी कि 500 से 700 के आसपास कहीं पे भी हो तो आप बाइंग अपॉर्चुनिटी बाय लेके चल सकते हैं। और इस कंडीशन में इकतालीस हजार आठ सौ से लेके बयालीस हजार तक का टारगेट बनेगा, बयालीस हजार एक सौ से लेके बयालीस हजार दो सौ का थोड़ा बड़ा टारगेट भी बन सकता है। कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो आप जरूर लें, इकतालीस हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। तो ये bank nifty का दोस्तों व्यू है। इसी हिसाब से अगर हम nifty को देखें तो nifty का क्या सिचुएशन है, तो सबसे पहले हम nifty के चार्ट को यहाँ पे लगाएंगे। bank nifty ने थोड़ा आपको मतलब, मतलब इतना फॉल किया है, अब लोग तो अपना पोर्टफोलियो से भी डरने लगे कि ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, है ना, पोर्टफोलियो भी बेचने की बात करने लग गए। bank nifty के बाद nifty की भी वही स्थिति है। nifty अपना इंपॉर्टेंट लेवल 18,800 पर आ गया है, इंपॉर्टेंट लेवल है ये। यहाँ पर अगर आप ध्यान दें तो बहुत समय कैंडल ने टाइम बिताया था, दो चार पांच कैंडल टाइम बिताया था, डेढ़ सौ पॉइंट और इसके पास गैप है नीचे में, हो सकता है अठारह छह सौ पचास तक चला है, उसकी बाद में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल हम रिवर्सल कहाँ से हो सकता है, जब तक उन्नीस हजार के ऊपर अब ये वापस क्लोजिंग नहीं करे तब तक रिवर्सल नहीं बनेगा। इसके साथ प्रॉब्लम ये है कि इसने जो लो प्राइस बनाया है अठारह हजार आठ सौ सैंतीस, क्लोज उसी के पास में क्या अठारह हजार आठ सौ सत्तावन, यानी कि लो इक्वल टू क्लोज है, बियरिश ज्यादा है bank nifty के मुकाबले nifty थोड़ा सा बियरिश ज्यादा लग रहा है। अब इसको 15 मिनट के चार्ट पे देखते हैं तो जैसे आपने देखा होगा कि nifty ने, bank nifty ने एक बियरिश फ्लैग बनाया था, रिकवरी नीचे से ऊपर किया, इसने किया ही नहीं, ये साइडवेज हो गया, ये लास्ट टाइम में बिल्कुल साइडवेज होके फंस के रह गया। तो हमें इस साइडवेज एरिया का यूज करना है और जब 18,900 के ऊपर bank nifty निकलेगा, 18,900 के ऊपर निकलेगा, तब आपको इसके ऊपर बाइंग करना है। और इस कंडीशन में जो आपके टारगेट खुलते हैं वो 18,925 से 18,950 का छोटा टारगेट, बड़ा टारगेट चलते हैं तो 18,975 से लेके अट्ठा उन्नीस हजार तक के टारगेट बनेगा, जो यहाँ पर का हाई आता है 19,025 से लेके 19,050 तक को क्लेम कर सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही रखेंगे, उससे ज्यादा नहीं रखेंगे। कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो आप जरूर कॉल ऑप्शन लीजिएगा। 18,900 के स्ट्राइक प्राइस का ही कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। लेकिन अगर ये बॉक्स के नीचे ब्रेक करता है तो हम सेल के लिए जाएंगे और सेलिंग का जो लेवल खुलता है, चलिए सेल का लेवल चेक कर लेते हैं, 18,800, एकदम उसके नीचे सेल करिए। 18,800 के नीचे ही आपकी सेलिंग बनेगी, 18,800 के बिलो सेल करना है। और इस कंडीशन में जो टारगेट बनेगा आपके लिए वो 18,750 और 18,700, खराब होने की कंडीशन में 18,650 जिसकी बात मैं कर रहा था कि वहां तक ये आ सकता है, है ना। अभी जो मैं बात कर रहा था ना कि नीचे 150 पॉइंट का और गैप है, तो हो सकता है कि आपको वहां पर आपको मिलता हुआ नजर आ जाए ये वाला एरिया पर 600 पर। तो इस हिसाब से nifty में लेके चलना होगा। अब चूंकि सेल किया है ऊपर से तो पुट ऑप्शन लेना बनता है। पुट ऑप्शन आप 18,800 के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स नीचे आने पे ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। ये है nifty का। अगर ये भी गैप अप और गैप डाउन किसी कारण बस हो गया तब तो गैप अप खुल गया, खुल गया, खुल गया, 19,100 पर खुले अगर ये गैप अप, तो ये बहुत अच्छा एरिया है। अगर डायरेक्ट इस गैप को फिल करके खुलता है तो, या 19,050 पर खुले, अच्छी बात है। इस दोनों पर कहीं पे यहाँ पर खुलेगा तो हम पहले कंडीशन में तो सेल ही करेंगे गैप अप में, है ना। गैप अप में आपको ये एरिया जितना नजदीक 19,100 के आसपास खुले, 19,050 के आसपास खुले, सेल करेंगे। टारगेट नीचे 19,000 और 18,950 तक के टारगेट। खराब होने की कंडीशन में 18,900 वापस इसके ऊपर में टिक सकता है आके, ये ध्यान रखना आपको। ऊपर से आप पुट ऑप्शन लेना पसंद करेंगे तो 19,100 के स्ट्राइक प्राइस का आप पुट ऑप्शन लेके चल सकते हैं। इंडेक्स नीचे आने पे ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। और अगर ये गैप डाउन हो गया, यानी कि नीचे खुल गया किसी कारणवश, नीचे ही खुलता है, नीचे खुल गया डायरेक्ट उसी पर 18,650 जिसकी बात कर रहा था, तो इतना अच्छा लेवल है कि यहाँ पर आप बाय करें। 18,600 पे खुलता है, बहुत अच्छा है, बाय करें। यानी 650, 700 और 600, 700 भी लिख देता हूँ। यहाँ पर भी अगर खुलता है तो आप बाय करके चल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। टारगेट ऊपर की साइड में 18,725 से लेके 18,800 तक के टारगेट, और अच्छा होने पे 18,825 से लेके आपको 18,885 तक के टारगेट, 80 तक का भी टारगेट आप पकड़ के चल सकते हैं, यहाँ तक आ सकता है। कॉल ऑप्शन आप लेके चले इस कंडीशन में, आप 18,650 के स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। तो नीचे जितना नीचे मिले 600, 500, 18,600, 550, आपको एकदम गैप डाउन में बाय कर लेना है, क्योंकि मार्केट ओवरऑल क्या है, काफी निगेटिव ट्रेंड में, विक्स वगैरह बहुत नीचे चला हुआ है।
विक्स माने काफी हाई भाव पे चल रहा है, थोड़ा गिरावट आ सकता है। पीसीआर काफी नीचे है तो पीसीआर गिरा हुआ है, इसके वजह से भी बाउंस मिल सकता है। बहुत सारे सिनेरियो बन सकते हैं, आपको बस ध्यान रखें और अपने लेवल पे ट्रेड करना है रिस्क मैनेजमेंट के साथ में। तो ये bank nifty और nifty का लेवल है दोस्तों 27 अक्टूबर 2023 फ्राइडे वीकेंड के लिए। पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें। टेलीग्राम चैनल और RK TRADING मोबाइल ऐप को ज्वाइन कर सकते हैं लाइव मार्केट में कॉल के लिए। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।